आज से मेरी ज़िंदगी का नाम चांदनी है।
बात करते हैं Rohan Kapoor की। रोहन के पिता संगीतकार Mahendra Kapoor Bollywood music industry से काफ़ी करीब से जुड़े हुए थे। इसी सूत्र से रोहन भी अपने आप को इस इंडस्ट्री से जोड़ना चाहते थे, लेकिन पिता के नक्शे कदम पर नहीं। संगीतकार Mahendra Kapoor के बेटे Rohan Kapoor की दिलचस्पी एक्टिंग में थी।
हम चुप हैं कि दिल सुन रहे हैं धड़कनों को।
रोहन का जन्म साल 1965 में मुंबई में हुआ था। रोहन के पिता महेंद्र ने एक दशक में Bollywood की कई फिल्मों में मशहूर गानों को अपनी आवाज़ दिए। सभी को लगता था कि रोहन सिंगिंग से अपना करियर को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन उन्हें संगीत से ज़्यादा फिल्म एक्टिंग में दिलचस्पी थी। रोहन ने हिंदी फिल्मों के बारे में जानने के लिए 16 साल की उम्र में अपने आप को फिल्मी दुनिया से जोड़ लिए। 1981 में मनोज कुमार द्वारा निर्देशित ऐतिहासिक ड्रामा फिल्म क्रांति रिलीज हुई। रोहन ने इस फिल्म में सह निर्देशक के तौर पर मनोज कुमार को असिस्ट किए थे। फिल्म क्रांति में दिलीप कुमार, शत्रुघ्न सिन्हा, हेमा मालिनी, परवीन बॉबी, प्रेम चोपड़ा जैसे बड़े कलाकार के साथ काम करने का तजुर्बा रोहन को हुआ। कैमरे के सामने और पीछे चीज़ें कैसे काम करती है, इसकी स्पष्ट समझ रोहन को फिल्म क्रांति में काम करने के बाद आ गई थी। फिल्म क्रांति में काम करने के बाद रोहन ने दो तीन साल तक निर्देशन और अभिनय के बारे में पढ़ाई भी की। यहाँ तक कि उन्होंने सफ़ी ईमानदार के साथ एक ही मंच पर नीला कमरा और अदा नाटकों में अभिनय भी किया। 1985 में रोहन की ज़िंदगी ने एक अलग मोड़ लिया। यशराज फिल्म द्वारा निर्मित सुनील दत्त और rekha अभिनीत फिल्म faasle रिलीज हुई थी। रोहन ने इस फिल्म में सेकेंड लीड रोल काम किया।
दरमियाँ फिर भी फासले।
faasle में रोहन विजय का किरदार निभाते नजर आए थे। हालांकि वो इस भूमिका के लिए यश चोपड़ा की फर्स्ट चॉइस नहीं थे। यश ने पहले अनिल कपूर को इस रोल का ऑफर किया। तब अनिल के पास एक के बाद एक फिल्मों का ऑफर थी। अनिल कपूर ने समय की कमी के कारण यश के प्रस्ताव को ठुकरा दिया।
इसके बाद यश ने ऑडिशन लेना शुरू किया। ऑडिशन के दौरान उन्हें Rohan को देखकर अच्छा लगा। यश चोपड़ा विजय के रोल के लिए लंबे और हैंडसम Rohan Kapoor को ही चुना, लेकिन फिल्म faasle बॉक्स ऑफिस पर असफल रही। यशराज फिल्म्स को बड़ा नुकसान हुआ। बाद में एक हिट फिल्म बनाने के बाद यशराज फिल्म्स ने अपनी नुकसान की भरपाई तो कर ली, लेकिन Rohan Kapoor के करियर का पहिया एक फिल्म में काम करने का बाद अटकता नजर आया। रोहन अपने एक्टिंग करियर में कैसे आगे बढ़ना है, इस पर एक्सपर्ट्स की राय लेते थे, लेकिन यश ने उन्हें जो भी सलाह दी उन्होंने हमेशा आंख बंद कर उसे मान्यता दिए। यश ने रोहन को सलाह दिए कि वो अपनी अगली फिल्म में उसी तरह की किरदार ना करे जैसा उन्होंने फिल्म faasle में निभाए हैं। यश ने कहा, अगर आपको 10 फिल्मों में काम करने का ऑफर भी मिलता है तो भी अगर ज़रूरी हो तो उनमें से सिर्फ एक फिल्म में ही काम करना बेहतर है, लेकिन एक ही रोल में बार-बार नज़र आना अपने करियर के लिए सही नहीं है। रोहन के लिए ये शब्द मंत्र की तरह हो गए। faasle में काम करने के बाद रोहन ने कई फिल्मों में काम करने के ऑफर ठुकराए। रोहन ने 1986 में रिलीज़ हुई फिल्म लव 86 में काम किया था। वो ये सोचकर उत्साहित थे कि वो अपने करियर की दूसरी फिल्म में अभिनय कर रहे हैं, लेकिन रोहन के माथे पर इस बार भी खुशी नहीं लिखी थी। गोविंदा ने लव 86 में रोहन के को स्टार के तौर पर काम किए थे। इस फिल्म के जरिए गोविंदा ने बड़े पर्दे पर अपने डेब्यू भी किए। रोहन ने सोचा कि क्योंकि गोविंदा एक न्यू कमर है, इसलिए दर्शक उन्हें ज़्यादा तवज्जो नहीं देंगे। यहाँ तक कि रोहन के दिमाग में गोविंदा की एक्टिंग स्किल्स पर भी सवाल उठने लगे थे। लव 86 की शूटिंग के दौरान सेट पर सभी कास्ट्स एंड क्रूज ने रोहन के साथ अच्छा बर्ताव किया। कुल मिलाकर रोहन ने मान लिया था कि इस फिल्म के रिलीज होने के बाद उनका करियर उड़ान भरेगा। लेकिन लव 86 की रिलीज के बाद बिल्कुल अलग तस्वीर कैद हुई। दर्शकों ने गोविंदा के अभिनय की खूब सराहना की। Bollywood में भी गोविंदा को लेकर चर्चा होने लगी। रोहन की इमेज अचानक सबके सामने गायब हो गया। गोविंदा को एक के बाद एक फिल्म के ऑफर आने लगे, लेकिन उस वक्त रोहन के पास करने के लिए कुछ भी नहीं था। जितनी फिल्म उनके हाथ में थी उन फिल्मों पर कभी काम शुरू ही नहीं हुआ। इस तरह रोहन ने अपने करियर के पनपने के लिए गोविंदा को जिम्मेदार ठहराया। इसके बाद सुनील मालिक द्वारा निर्देशित फिल्म ईमानदार 1987 में रिलीज हुई थी। फिल्म में फरहा, सुमित साइगल और संजय दत्त के साथ मुख्य भूमिका में Rohan Kapoor भी नजर आए थे, लेकिन ये फिल्म भी हिट नहीं रही।
अपने करियर को संभालने के लिए रोहन ने विनोद तलवार निर्देशित B grade horror movie Wohi Bhayanak Raat में भी बतौर हीरो काम किए। हॉरर फिल्मों का एक अलग मार्केट रहने के कारण ये फिल्म तो चली, मगर इससे रोहन को कुछ खास फायदा नहीं हुआ, इसलिए उन्होंने अभिनय जगत को अलविदा कह दिए।
कुमार साहब, आपका पूरा घर पर्दों से कवर है। क्या आपको रोशनी अच्छी नहीं लगती? जी नहीं।
Mahendra Kapoor देश विदेश में विभिन्न मंच पर गाते थे। रोहन नौ साल की उम्र में ही अपने पिता के साथ टूर पर जाया करते थे। अभिनय छोड़ने के बाद वे संगीत जगत में बिजी होने लगे। उन्होंने देश विदेश के अलग अलग मंचों पर गाना भी शुरू किया। रोहन ने आखिरकार अपने पिता की तरह संगीतकार के रूप में अपना करियर बनाया, लेकिन जिस प्रोफेशन से उन्हें आगे बढ़ना था, जिस पेशे से उन्हें लगाव था, उसमें वो सफल नहीं रहे। केवल तीन चार फिल्मों में काम करने का बाद Rohan Kapoor Bollywood फिल्म जगत से गायब हो गए।